So hey guys, good morning, welcome to my new vlog So guys, मैं अभी अभी सोकर उठा हूँ और पूरी राट जाकर एडिटिंग कर रहा था बाकी guys आपको पता ही हैं मैंने पिछले vlog में अपना नया business start किया था तो वो भी ना यार flop हो गया मैंना इंसानों पे भरोसा नहीं करता हूँ इसलिए मैंने जानवरों के साथ मिड़कर बिजनेस start किया था पर अब तो उन पर से भी भरोसा उठ गया मेरा पैसा खा गए सारे और guys अगर आपको वो मकडा और एडियन कहीं दिखे तो मार्णा सारों को तुमारे भाई का पैसा खा गए यार एक सेकंड ये क्या होड़ा है guys मैं अभी आता हुआ एक सेकंड आज जजानक से इतनी टेजवा क्यों सल रही है तूफान आने वारा है क्या औरे बाप डे ये क्या लगता है एडियन ने हमारे clock tower पर हमरा कर दिया और यार ये space ship तो मैंने कही देखी हुई लगती है पापा चलो आज मैं आपको अपनी बाबू से मिलवाने ले चलता हूँ आवे बेटे कौन है वो खुशनेसीब क्या रे भाई लोग स्वागत नहीं करोंगे हमारा अरे भीडू तू आ गया अरे आई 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 ए स्वागत आपका कैसे आना हुआ यहां क्यों आया है तुझे बोराटो है न मेरी ग्रेनी से डूर रहा कर अरे वो हम यहां से गुजर रहे थे तो पापा ने बोला उनको आपसे मिलना है तो मिलने चले आए यारो ओई आप सबसे मिलकर अच्छा लगा मैं तो पापा हुए भीडू का पापा सूथ गोल रहा है यह सच बटा भीडू तू इसे कहां से खरीड कर लाया है एक इंसान तेड़ा पापा कैसे हो सकता है अरे जबान को लगाम दे क्रिमिनल यह अपने ओफिसियल पापा है कई से खरीडा नहीं है मैंने बाबू मोसा यह बात कुछ रजम नहीं हो रही एक इंसान इरियन का पापा कोई से हो सकता है ओई मैं बताता हूँ सालों पहले में स्पेस में गया था और वहां मुझे भीडू की मा मिल गई और मुझे उससे प्यार हो गया हूए अच्छा तो आपकी लव मेरे जे नाइस आओ फिर मैंने वहां सादी कर ली और स्पेस में ही सेटल हो गया हूए तो अब इधर क्या लेने आये हो बोला तो है कि जब तक मेरे ग्रेन पाजिन्दा है टब तक ये एडियन मेरी ग्रेनी से सादी ने कर सकता चुप हो जाई एडे ससुर जी इसे माफ कर बेना ये भी नादान बच्चा है ओए क्या बास है मेरी बहुत बहुत संसकारी है चल बिडू अब बिमल खाने चलते है ओए क्या बोली तू बिमल खाती है आपापा मैं आपको बताना भूल गया मेरी जान बहुत बिमल खाती है नई ओए हमारी बिरादरी में नाक कट जाएगी ये रिस्ता हमें मंजूर नहीं है इससे सादी का सपना छोड़ दे ओए नई पापा मैं अपने जाने मन को नहीं छोड़ सकता मेरी जिनगी बरबाद हो जाएगी ओए ठीक है अगर बहु बिमल खाना छोड़ देगी तभी ये शादी हो पाएगी मुझे सोचना पड़ेगा ओए तुमारे पास दो ही रास्ते है या तो मेरा बच्चा या बिमल दोनों में से एक ही चुनना पड़ेगा वे ओए ये लो हम आपके लिए तोफा लाये है ओए ये पर लाया हूँ मेरी बहु के लिए ताकि वो पापा की परी बन जाये होए आ या रो और ये है मेरे दादा जी की तस्वीर इसे अपने घर में रखना बहुत सूब है अब ये मुझे से बरदास नहीं होडा इन सबको मार डालूँगा इन यही लोग के लखना पीसे छोड़िये खाना रेडी हो चुका है खाना खाके जायेगा नए ओए बाद में अभी मेरी मून पे मेटिंग है ठीक है अगली बार खाना खाके जरूर जाना वेसे पापा कैसी लगी आपकी बहु ओई बेटा बहुत सुशील और संसकारी है पर अगर बीमल छोड़ देगी तो ज्यादा अच्छा रहेगा वे चलो अच्छा है ये जार रहे है इनके जाने के बात नीसे जाकर हवा बाजी करूंगा चाड़े एडियन अभी बताता हूँ तुझे अरे अस्टा हुआ पाप गए वरना दोनों के दोनों को गोरी मारे देता है अरे रुक जा अभी बुलाती हूने दूर नहीं गए हो गया अरे नहीं नहीं उनकी किस्मत में आज जीना लिखा होगा शोड़ो वैसे शासा आजा फ्री हो क्या हाँ फ्री ही हूँ बता ना क्या हो गया चलो ना आज हम फेंबरी मेंबर्स आइडेंग से खेलते हैं मजा आज रहेगा मैं फिरी नहीं हूँ, मैं नहीं आउंगा और मैं भी नहीं आउंगा, हमवर्क करना है गाइस तो अभी हम फेम्बरी मेंबर्स जाने वाले हैं आईडेंग से खेड़ने पर इस बार क्लॉक टावर पे नहीं पूरे सिटी में खेड़ेंगे और पापा और सोटू नहीं आने वाले क्योंकि उनको हमवर्क करना है बाकी वीडियो को लाइक कर देना और सेनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आप करते नहीं हो यार बाकी अब सब आ गए है तो चलो हाइडन सी खेड़ने सड़ते है चलो सब लोग रेडि हो ना आज तो मैं ही ढूंड़ने आऊंगा ठीक है बाबु मोसाई हम सब लोग छुप जाता है मैं कहा जाओ एक काम करती हूँ पानी मैं चली जाती हूँ ये सब तो नल्ले है साले मुझे अब घर जाके खाना पर बनाना है इन सब भोखे सांड के लिए चड़ो डस्ट गी गिंटी पर आऊंगा एक, दो, तीन, डस एक काम करता हूँ जंगलों में चला जाता हूँ क्रिमिनल यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि वो जंगली जानवरों से बहुत डरता है अरे गलती से पेड़ पर चड़ गया नीचे कैसे उत्रू ये तो बहुत मुश्किल है अब ये पेड़ पे चड़ना मेरे बस की बात नहीं रही ताउजी आप कहीं भी सुप जाओ आपकी टोंड शाप शाप दिखती है शलो आप पकड़ गया हो नीचे आजाओ ओ शेट पकड़ा गया बेटा अभी आतना हूँ नीचे ये बहुत ही भूतिया रगा लग रही है पक्का ग्रेनी यही पर सुपी होगी पर मैं उसे यहां ढूंडूंगा कैसे एक काम करता हूँ शलो एक की पास बिमल एक की पास एक की पास एक की पास आज़व मोसी अरे वाहा एक रुपे की पास बिमल ये तो बड़िया डिसकाउंट है बुद्धू बनाया तुमको कोई डिसकाउंट नही है सलो तुम पकड़ी गई हो साले नूबडी वाले बिमल के नाम पे इमोशन से खेलता है अरे ये में कौन सी जगाए पर आ गया लगता है कोई सीक्रेट काम चल रहा है यहां पर जाके देखना पड़ेगा तरिया जी इसका क्या कोड़ना है रे फेक दो इसे पानी में अरे डाकू चाचा आप यहां पर रे आडम तू यहां पर कैसे आया भई अरे कुछ नई हम सब आई डेन सीख खेल रहे थे तो मैं यहां पर जंगलों में छुपने आया तब ही आप यहां मिल गए रे एक ही तो जगा बची थी सीक्रेट वो भी अब सीक्रेट न रही अच्छा सीक्रेट है मतलब कृमिनल मुझे यहां पर कभी नहीं डून पाएगा रे ना भई तू यहां ना चुप सकता हेलो कृमिनल आडम यहां चुपा से भई ले जाई से मारे सीक्रेट बेस पर से मैं तन्य लोकेशन बेचता सू क्या यार खुद ही बता दिया सीक्रेट बेस का लोकेशन और मुझे बोल रहे थे सड़ो तुम सब तो मिड़ गये अब बस हिपू और मम्मी ही बशे है डाकू चाचा की वज़े से मैं पकड़ा गया यार अरे बेटा तेरी मम्मी घर चली गई स्कूटी लेके मैंने देखा था उसे पेड़ पर से बाबु मोसा ये पानी में आके गोलती कर दी क्यूकि यहां तो बहुत खोतरनाक मोगर मोच है अरे रूक जा जे हम तेरे को खा जाएंगे तो कई नहीं बाग सकता अब एकी रास्ता है मेरे पास इन पे गोला छोनना पड़ गवा ये क्या ये तो हिप्पू के गोले की आवाज थी हिप्पू हम तेरे को गोले को सुन सुके है जल्दी बहार आजा औरे यार ये मगर मचो की वज़े से मुझे गोला छोनना पड़ा वरना दो-चार साल अंदर ही छुपके बैठता अरे ये को नाड़ा है सर के हड़ी पसड़ी अरे हमका प्यार से स्केलिटोन भाई बोलते है अरे ठीक से खाना बाना खाया कर तेड़ी हडिया दिख़री है और जिंपी जाया कर ए नूबड़ी वाले जोप मारता है तू जानता नहीं मैं किसका आदमी हो अबे येरे बताना क्या काम है टाइम वेस्ट मत का हमका ग्रेनपा ने बेजा है हम उनका संदेश लेकर आये है अहे तो वो क्या चाहते है उन्होंने कहा है कि अगर क्लाक टावर के 10-12 किलो मिटर में भी कोई भी स्पेसिप दिखी तो ग्रेनपा भीडू के प्लैनेट पर हमला कर देंगे अपनी फाज लेकर देखा मैंने कहा था ना भीडू को घड़ में कुछने ही नहीं देना साहिए यह सब उसकी वज़े से हुआ है वैसे कोई बात नहीं मैं तो बोलता हूं कर दो वहां पर हमला उस प्लैनेट पर हमला करने के बाद उस सीधा क्लॉक टावर पर आएंगे हमला करने गाइस तो हम फाइनली घर आ शुका है और आज ग्रेन पाने धंकी दी है क्या कर सकते हैं और मेरी एडिटिंग भी कंप्लीट हो शुकी है तो में बाप को एंट कटाव लाइक सब्सक्राइब सेड़ करनेशिए बाए